आज आप सबसे इस कोरोना और कोविड के दौरान जो सिचुएशंस हैं उन्हीं से जुड़ी हुई कुछ बातें हैं कि ये हैं कुछ remedies या सॉल्यूशंस जो हेल्प कर सकती हैं। Hi everyone, this is Jaya Karamchandani. आज आपसे बात कर रही हूँ कि इस वक्त आप में से बहुतों के परिवार इम्पैक्टेड हैं इस कोविड की वजह से। कोविड को अगर न्यूमरोलॉजिकली ऐड करें तो वो नंबर भी भारी पड़ता है। कहते हैं ना, जिस चीज़ का आप नाम ज़्यादा लेते हैं वो मंत्र हो जाता है, वो मंत्र हो जाता है। जब ऐसी सिचुएशन में हर व्यक्ति के परिवार में जान पहचान में आप सुनते हैं और जो इस समय ग्लोबली सिचुएशन है उसमें कम से कम आप इतना कर सकते हैं, उस चीज़ को कंट्रीब्यूट ना करें। घर में, परिवार में भी अगर कोई व्यक्ति है तो उनको हीलिंग दे सकते हैं आप। आज आपसे कुछ mudras, कुछ switchwords और कुछ कलर्स और कुछ चीज़ें शेयर कर रही हूँ। रिक्वेस्ट बस आपसे इतनी है, मैजिक नहीं है। इसमें बहुत बड़ी एक हिडन ट्रिक ये है कि आपने देखा होगा जिस व्यक्ति को चोट लगी है उसको दोबारा चोट लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जिसको बुखार है, तबीयत खराब है, वो और आसानी से बीमार हो सकता है। तो अगर आप ऑलरेडी नेगेटिव सोच रहे हैं, आपकी वाइब्रेशंस लो हैं, तो चीज़ें, बीमारी भी बहुत आसानी से आप तक पहुंचती हैं। आसान नहीं है, इसलिए भी नहीं है क्योंकि मैं खुद भी मेरे परिवार में मेरे मॉम डैड समय, in fact my dad is in hospital, तो ये नहीं कहूँगी आसान है, पर ये ज़रूर कहूँगी कि आप अपनी वाइब्रेशंस अगर हाई रख सकते हैं तो चीज़ें उसमें आपको हेल्प हो सकती है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, मुद्रा के बारे में आपको एक चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी। जब हम मुद्रा की बात करते हैं तो जैसे अंगूठा है फायर एलिमेंट का है, इंडेक्स फिंगर है एयर की है, देन मिडिल फिंगर स्पेस की है, देन अर्थ एलिमेंट है वाटर। तो आप पहले तो adi mudra करेंगे। adi mudra करने के लिए या कोई भी मुद्रा जो आप करेंगे, या तो जमीन पर बैठ जाएं पालथी मार के, sit with your legs criss cross, या नी के बल घुटने रख के उसके ऊपर आप आराम से ऐसे जैसे बैठते हैं वैसे बैठ जाएं, या कुर्सी पर बैठ जाएं, लेकिन रिलैक्स होके। आप ये मुद्रा पाँच से दस मिनट कर सकते हैं आराम से। अगर हॉस्पिटल बेड पे हैं या आप केयर टेकर हैं, आपकी फैमिली में किसी को है, तो आराम से ही बैठ के इंटेंशन से उनकी आप उनको ये हीलिंग देख सकते हैं। अब adi mudra के लिए आप क्या करेंगे, आपने अपने हाथ खोले, ये अंगूठे को आप रिंग फिंगर तक जहां तक जा सकता है वहां तक ले जाएं, उसके बाद इसको कवर करें। आमतौर पर जब आप मुट्ठी भींचते हैं तो दूसरे तरीके से, अब इसमें आप ऐसा करेंगे तो ये फिस्ट एक तरीके से मुट्ठी बन गई, इसको adi mudra कहते हैं। अब आप यूं करके इसे अपने, जब आपने पालथी मार के बैठे हैं या आपके घुटनों के बल बैठे हैं, ऐसे ये फेसिंग आउट जैसे मैं आपको दिखा रही हूं, अपने गोद में या अपने थाइस पर रख लें। और जब आपने यूं रखे हैं, ये मुद्रा ऐसे आपने बनाई रखे हैं हाथ, बहुत शांत मन से ब्रीदिंग, अपनी ब्रीदिंग पर फोकस करें। देखें आपकी सांस बहुत भारी चल रही है या हल्की चल रही है। फोकस अपनी सांस पे करें और पूरी इंटेंशन के साथ अगर आप ये हीलिंग, इससे जो आपको एनर्जी मिलेगी, अभी एंड में आपको शेयर कर रही हूं कि वो हीलिंग कैसे करें। तो अंगूठा अंदर इंडेक्स फिंगर तक, उसके बाद ऐसे मुट्ठी भांज के ऐसे करते हुए हाथ अपने गोद में थाइस पर रखें। तो ऐसे रखा और पांच से दस मिनट तक एकदम आराम से ब्रीदिंग पे फोकस करें। ये क्यों बोल रही हूँ आपको, क्योंकि it increases your lungs capacity. और भी बहुत बेनिफिट है, स्पेशली आज कोविड के दौरान जो ऑक्सीजन या लंग्स को इम्पैक्ट हो रहा, उसमें ये बहुत हेल्प करेगी adi mudra. दूसरी चीज आप कर सकते हैं prithvi mudra. जैसे मैंने अभी आपसे कहा ये रिंग फिंगर का एलिमेंट है अर्थ का, पृथ्वी का। तो अब आप क्या करें, रिंग फिंगर को दोनों हाथों की लें अपने अंगूठे से, बाकी की उंगलियां ऐसी सीधी, या आप ऐसे करते हुए पालथी मार के या कुर्सी पर आराम से बिल्कुल रिलैक्स होके बैठे, पांच दस मिनट तक अपनी ब्रीदिंग पे फोकस करें, या ऐसे आपकी तरफ फेस करें या बाहर भी फेस कर सकता है। अब देखिए मैंने इन दोनों को, अंगूठे की टिप को और आपकी रिंग फिंगर की टिप को साथ में जोड़ा है और ये बाकी फिंगर्स बिल्कुल स्ट्रेट हैं, ऐसे ही आप करें। ये क्यों? ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। आदि अर्थ एलिमेंट पृथ्वी तत्व के लिए ये आपको ग्राउंडिंग भी देगा, जो एंजाइटी है, स्ट्रेस है। तो ये दोनों मुद्रा आप पांच से दस मिनट दिन में दो बार तो जरूर करें अपनी सेहत को देखते हुए। ये आपकी कैपेसिटी को भी, इम्यूनिटी को बढ़ाता है। दूसरी चीज, खाने में कुछ चीजों का ध्यान रखें, खास तौर पर आप जिस देश में हैं, जिस शहर में हैं, जो अवेलेबल है, जैसे खास तौर पर ब्लूबेरीज, स्ट्रॉबेरीज, एप्पल्स हो गए, सेब हो गया, पेर हो गया, इसको धो के अच्छे से छिलके के साथ खाना है। पीच है, मैंगो है, पाइनएप्पल है, मैंगो का तो छिलका उतार के ही खाएंगे और पाइनएप्पल का भी, पर जैसे जो फल है जिनको छिलके के साथ खा सकते हैं, जैसे सेब है, पेयर्स हैं, nectarines and peach, strawberries, blueberries बहुत अच्छे हैं, they are rich in antioxidants. साथ में सब्जियों में बेल पेपर्स, शिमला मिर्च, हरा, लाल, पीला जरूर इस्तेमाल करें। बट अगेन अगर आपकी सेहत को सूट करता हो, डॉक्टर्स की परमिशन हो, तब जैसे रेड कैबेज यूज कर सकते हैं, टमाटर यूज कर सकते हैं, ब्रोकली, केल, आर्टिचोक्स या सेलरी, स्पिनच, ये चीजें यूज करें। और चाय या कॉफी को थोड़ा कम करें। हाँ, ग्रीन टी आप यूज कर सकते हैं। अब खाने में कुछ इन चीजों को करना है, जैसे बनानास को भी आप यूज कर सकते हैं।
तीसरी चीज, अगर आप बीमार हैं, क्योंकि एक होता है बीमार की तीमारदारी करने पर भी जो व्यक्ति देखभाल करा वो भी बीमार हो जाता है या वो भी थकावट की वजह से, तो आपके घर में जो भी बीमार है, आप दवाएं N N E north north east, मान लीजिए ये नॉर्थ डायरेक्शन है और ये ईस्ट डायरेक्शन है, इनके बीच का डायरेक्शन हो गया नॉर्थ एन ई, तो आप इसके बगल में एन एन ई अपने कॉम्पस पे देखें, वहां N N E north north east direction में ही घर की दवाइयां जो भी बीमार हैं या विटामिन्स भी लेते हैं तो एन एन ई में ही रखें। इसके अलावा आप मेडिटेशन करने की कोशिश करिए या ध्यान में ये मुद्रा भी कर रहे हैं आप जो कर रहे हैं, जैसे मैंने शेयर किया, तो घर के ईस्ट या नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में ही करें, इसमें आपको हेल्थ बेनिफिट्स ज्यादा मिलेंगे। अब आप एक चीज कर सकते हैं, ये एक बुद्ध मंत्र है लेकिन बहुत हेल्पफुल है और मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है कि हीलिंग इससे पहुंचती है। अब पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करूं तो आज आई थिंक तीन या चार हफ्ते हुए हैं, मेरे छोटे बेटे का एक्सीडेंट हुआ। उसको जब एम्बुलेंस में लेके गए तो पहले तो एम्बुलेंस को जब बुलाया गया तो उन्होंने कहा आसपास किसी हॉस्पिटल में बेड ही नहीं है कोविड के कारण। फिर जो बेड मिला वहां पे, जब तक हम पहुंचे तो जब तक मेरे परिवार वाले सारे वहां थे, मैं बाहर वेटिंग रूम में, क्योंकि एक वक्त में एक ही व्यक्ति जा सकता है। ये मंत्रा मैंने लगातार खुद चैंट किया, इससे हीलिंग पहुंचती है। और ये मंत्रा है कुंजता पदम शरणम, कुंजता पदम शरणम, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जिनमें जितनी दफा कर सकते हैं भाव के साथ। अब जो चीजें मैंने आपसे पहले भी कहा है मैं यूं ही शेयर नहीं कर रही, और अगर यूं ही होता तो मैंने बहुत सारी चीजें कह दी होती। अपने अनुभव से शेयर कर रही हूं और इस वक्त मेरे खुद के पेरेंट्स को ही कोविड हुआ है और ये नहीं कहूंगी कि मैं चैंट नहीं करी, मैंने भी लगातार, मैं भी यहाँ से chanting करी और मैं तो यूएस में हूँ, वो इंडिया में। आप अपनी हीलिंग भेज सकते हैं। अभी शेयर कर रही हूँ कि हीलिंग कैसे भेजें। ये है जैसे कुंजता पदम शरणम, दिन में जितनी दफा भी आप चैंट कर सकते हैं। और जब चैंट करने से पहले मन में इंटेंशन करें, जैसे ये आपके फादर के लिए है, मदर के लिए है, जिनके लिए भी है, उन तक ये हीलिंग पहुंचे, पहुंचती है। इसके अलावा अगर आप माँ दुर्गा को मानते हैं तो उनका ये रूप, उनका ये मंत्र माँ दुर्गा को ध्यान में रखते हुए दिन में 108 दफा आप कभी भी चैंट करें, रात में भी कर सकते हैं। Cream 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 cream. अब क्रीम क्रीम जब आप ये मंत्र 108 दफा बोलते हैं, इनसे बहुत हीलिंग मिलती है। अब साइ आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इतने सारे नंबर्स हैं, ये हैं healingcodes, हीलिंग नंबर्स। आप एक कोई भी सफेद रंग का पेपर लीजिए, उस पर नीले रंग की पेन से ये codes लिख डालिए। ये हीलिंग एनर्जी देते हैं कोविड से प्रोटेक्शन के लिए। कोविड हो गया तो उसके बाद हीलिंग के लिए, और नहीं तो कोविड से बचाव के लिए, और आपकी स्ट्रेस लेवल कम हो, एनर्जी लेवल ज्यादा हो, ऑक्सीजन लेवल इंप्रूव हो जाए, हीलिंग मिले आपको, आपसे नेगेटिविटी दूर रहे। तो ये सारे कोड्स हैं मिक्स इसमें। आप नीले रंग की पेन से खुद अपने हाथ से सफ़ेद कागज़ पर लिखें और वो कागज़ तकिए के नीचे लगा के सो जाएं। अब नहीं तो तकिए की कवर के अंदर डाल दीजिए, ये उनसे हीलिंग मिलती है। और जब आपको लगे अब सब ठीक हो गया तो ये कागज़ आप निकालें, रिसाइकलिंग में डालें। रिसाइकलिंग का मतलब होता है, एक होता है कचरा या ट्रैश जो आपके घर से जाता है, एक होता है वो चीज़ें जिनको बरी नहीं कर सकते हैं, उनको फिर से यूज़ होता है, जैसे बॉटल्स हैं, शीशा है, प्लास्टिक है, तो वो रिसाइकलिंग। उसी तरह ये पेपर भी रिसाइकलिंग में डाल दें, और नहीं तो पेड़ पौधे हैं आप आसपास तो ज़मीन में इसे आप बरी कर सकते हैं, लेकिन ये कोड्स आप लिख सकते हैं। और अगर दूसरी चीज़, आप यही कोड्स अपने हाथ से नीले रंग की पेन से अपने पीने वाले शीशे के पानी के ग्लास में, शीशे की बॉटल में, प्लास्टिक की बॉटल में लिख सकते हैं, उससे पानी पीते रहिए। जैसे विटामिन खाते हैं आप, जूस पीते हैं, तो ये नंबर्स हीलिंग के हैं जो आपको वो हीलिंग एनर्जीज देते रहते हैं। अब ये इसे मैं यूनिवर्सल मंत्र मानती हूँ, जो श्री साईं जी को मानते हैं या राम जी को मानते हैं या कृष्णा जी को मानते हैं या जिस धर्म से आप जिस भी अल्लाह या गुरु या पीर फकीर को मानते हैं, उनका नाम 108 दफा लें तो वो मंत्रा हो जाता है। मंत्रा क्या है? आप जितने वर्ड्स का, जितने शब्दों का मंत्रा बोलते हैं, वो आपकी कुंडली में उस घर से बैठ करके जिस घर पे हीलिंग दे रहा है, जब आप 108 बार करते हैं तो वो पूरा का पूरा यूनिवर्सल हीलिंग देता है। अब आप कर सकते हैं जैसे श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम 108 बार, या साई राम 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 108 दफा दिन में दो बार करें। जिनमें आपकी श्रद्धा हो, चाहे फिर वो आपके गुरु हो या पीर हो या फकीर हो, जिनमें उनके नाम को लेने से भी उस समय वो आपको हीलिंग दे रहे हैं। दूसरी चीज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये switch word add open lavender second wind हो बी, ये भी आपको हेल्प करता है आपके ऑक्सीजन, आपकी ब्रीदिंग, लंग कैपेसिटी के लिए। पर जब आप पे बीतती है, आपके परिवार में किसी को बीतती है, उस समय व्यक्ति कितना भी स्ट्रांग हो, आंसू तो टपकते हैं या पीड़ा तो होती है, लेकिन फिर भी आप हीलिंग खुद तो नहीं कर सकते। मांगते उसी से है ना जो सबको देता है, जिसके दरवाजे जाके कोई खाली नहीं लौटा है, वही हीलिंग करेगा। अब आप क्या करें? ये मेरा फेवरेट है। दिन भर में खाना बनाते समय, लॉन्ड्री करते समय, बच्चों के साथ बैठते समय, या जब फुर्सत मिले, ये मुझे पसंद है and I really feel connected, तो उस समय वो आपका यूनिवर्सल मंत्रा हो जाता है। वो क्या है? जैसे एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद। जप हाथ सच जुगाद सच है भी सच, नानक होसी भी सच। जितनी बार आपका मन करे ये जपजी साहिब का मंत्र, I feel really connected. जिन पर भरोसा है उनका नाम अगर आप 108 दफा मंत्र मान के लेते हैं, श्री कृष्णा श्री कृष्णा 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 हरे राम हरे राम, जिस पे है वो एक अक्षरी मंत्र, पंचाक्षरी मंत्र है या दो अक्षरी मंत्र है, उस समय आपकी इंटेंशन। अब आपके परिवार में जिसकी तबीयत खराब है, जो कोविड से हैं, अगर आप मानते हैं तो या तो आप कुंजता पदम शरणम नाम लेके करेंगे, उन तक पहुंचेगा, या आप गायत्री मंत्र करें, ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। उन तक ये हीलिंग पहुंचेगी उनका नाम लेके। अब अगर आपको कुछ नहीं करना, आप नहीं मानते हिंदू धर्म को, अब आप ये करेंगे ना, आराम से बैठेंगे आप, सुबह में है, शाम में है, रात में है, जो भी है, आप आराम से बैठेंगे, बिल्कुल आराम से बैठिए। आप अपने हाथों को रब करेंगे। जब आपने अपने हाथों को रब किया, पहले आप मांगते हैं जो देता है, आप मांगिए उस ईश्वर से जिस में भी आपकी आस्था है। जब आप यूँ रब करते हैं आपको एनर्जी आएगी, वो एनर्जी आप अपने हाथ में लीजिए, जिनको भेजना है उनका नाम लीजिए मन में, और अपने हाथों को ऐसे ले आइए। उनका नाम लेते हुए आप अपने हाथों को बिल्कुल पास में ले आइए, और यकीन मानिए आपको अपने हाथों के बीच में एनर्जी महसूस होगी कि ऐसे है कि आप प्रेशर दे रहे हैं। जब आपने किया उसके बाद लाइए, हाथ जोड़िए पूरी इंटेंशन के साथ, यहाँ हार्ट चक्र ऐसे प्रेस करिए और मन से कि ये हीलिंग उनके लिए है, उन तक है ये जिन तक आपके फादर हैं, मॉम हैं, हस्बैंड हैं, किड्स, कि उनको आप ठीक करो जिससे में भी है। न मैं मंत्र जानू, न जादू, न टोना, भाव है, आस्था है, जो मैं जानती हूँ वो करामात करता है। और चाहूँगी कि आज आप अपने एक्सपीरियंसेस भी शेयर करें और जो चीज पीड़ा दे रही है उसका कम ही नाम लें। चलिए बताइए इसको क्या कहें हम? कोविड कह कह के तो इसको पावरफुल कर दिया है, ऐसा क्या नाम दें कि ये खुद ही कहते हैं ना, जहर को जहर ठीक कर सकता है। कोविड बोलते बोलते उसको पावरफुल कर दिया। कोई ऐसा नाम सजेस्ट करिए, चलिए कमेंट्स में बताइए क्या नाम दें कि वो पीड़ा हर ले स्वयं ही है। तो भाव का कमाल। Sending you lots of blessings and healing energies. Take care.